आप देख रहे हैं कैसन 24 नियोज पलपल की खबर वहन को किराय पर लेकर बाद में ड्राइवर के साथ मार पेट कर गाड़ी लूट ने वाले अंतर राज्य गिरोह के दो आरोपियों को कोरिया जीले की मनेंद्रगड पुलिस ने ग्रफतार करने में सफलता प्राप्त की है लूट कांड का तिसरा आरोपी अब तक फरार है पकड़े गए आरोपियों से लूटी गई अटी गागाड़ी और चालक का मोबाइल जब्त किया गया है मामले की जानकारी देते हुए पुलिस अधिक्षक संतोष कुमार सीह ने बताया की मनेंद्रगड थाने में अग्यात आरोपियों द्वारा वाहन को किराय में लेकर चालक के साथ मार पेट कर वाहन लूटने की रिपोर्ट दर्ज हुई थी मामले में अग्यात आरोपियों द्वारा घटना किये जाने की जानकारी मिलने के बाद एक विशेस टिम बना कर जाच शुरू की गई पतासाजी के दोरान तकनिकी विसलेशन मुखबीर तथा अन्य राज्यों में इस प्रकार की घटना करने वालों को चिनहांकित करने की योजना पुलिस अधिक्षक दोरा तैयार किया गया इन्ही विसलेशनों के अधार पर प्रमुख आरोपी मोहमद अकरम के बारे में सूचना मिली जिसे ग्रफतार कर पूछ ताच की गई आरोपी की निशान देही पर एक और आरोपी मोहमद शकिल को भी पकड़ लिया गया आरोपियों से लूटी गई अटीगा गाड़ी और चाला कमोबाइल बरामत कर लिया गया है लूट कांड का एक अन्य आरोपी कमल पटेल अब तक फरार है पुलिस अधिक्षक ने कार्यवाही करने वाली टीम को नगत इनाम देने की भी खोशना की है टाइक इस 394-201 जो लूट और संगहतिक कर चोड़ पहुचाने के मामले में एक अन्तर राजिय गैंग का वहां चोड़ो के गैंग का पला साज हम लोगों ने किया है एक गट्टा में यहां हुई थी 14 तारी को एक जो किराये पे देने वाला गाड़ी है उसको ली करके कुछ रेक्ति किराये पे लेके गए थे और उसको उन्होंने रास्ते में ट्राइवर को नसिली टैप्ट किला करके गाड़ी और मोबाइल रूप करके चले गए थे इसमें दो आरोपियों को आज हम लोगोंने गिरफ्तार के एक मोहमद अक्रम में एक मोहमद सकील है जो दोनों पूत्मा नुप्डुक के रने वाले हैं इनोंने कई राजियों में घट्नाएं ऐसी की हैं ब्यूरो रिपोर्ट के एसन 24 न्यूज